हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे रिलायंस कैपिटल की। इसके अंदर देखें तो एक अच्छी न्यूज़ आई है, ये आप कह सकते हैं। पिछले काफ़ी दिनों से ट्रेडिंग बंद थी और यहाँ पर ट्रेडिंग खुली है आज गुरुवार को। इसके अंदर देखें तो एक पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगा और जो एनसीएलटी जो है उन्होंने जो है बड़ा आदेश दिया है इसके ऊपर, तो उन सब के बारे में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ अभी इसका प्राइस आज अगर देखें तो नौ रुपये पचास पैसे के ऊपर बंद हुआ है। लगातार दूसरे दिन भी अपर सर्किट लगा, ये और ऊपर जा सकता है, कहाँ तक जा सकता है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहली बात है कि इसके अंदर हम नई कोई बाइंग करने की सलाह नहीं दे रहे हैं, क्योंकि इसके अंदर थोड़ा सा रिस्क भी है। बाकी मर्जी आपकी है, कहाँ तक प्राइस जा सकता है वो आप देखिए, क्या न्यूज़ है वो आप देख सकते हैं। और साथ ही साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप सबसे रिक्वेस्ट है पहले तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और हमारे चैनल को ऐसे वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर लें Share market की जेन्युइन इन्फॉर्मेशन के लिए। तो यहाँ पर न्यूज़ है कि रिलायंस कैपिटल, जैसे कि आप बोल यहाँ पर बताया जा रहा है कि उसका जो रिसोल्यूशन प्लान है तो एनसीएलटी ने जो है मंजूरी दे दी है लेंडर्स को। लेंडर्स की जो प्ली मतलब कि उन्होंने अर्जी लगाई थी अनदर राउंड ऑफ बिडिंग, जो पहले जो बिडिंग थी उनके खिलाफ, उनके खिलाफ नहीं, लेकिन उनके बाद जो है इनके लेंडर से उन्होंने अपील की थी कि ये वापस से जो है बिडिंग स्टार्ट करना चाहते हैं, दूसरी जो है नीलामी अभी और ये लगाना चाहते हैं। तो उनको जो है आज एनसीएलटी ने काफ़ी दिनों बाद जो है मंजूरी दे दी है। यहाँ पर हिंदी में समझते हैं, आज आसान भाषा में अगर मैं आपको समझाऊँ तो यहाँ पर अगर आप देखें तो एनसीएलटी ने जो है रिलायंस कैपिटल के समाधान के मामले में लेंडर्स की जो नीलामी की एक और की दौर की जो याचिका है, यानी कि अपील थी एक, उनको जो है स्वीकार कर लिया है। तो कर्ज में डूबी रिलायंस कैपिटल फिलहाल दिवाला प्रक्रिया में है। बता दें कि यहाँ पर बताया जा रहा है कि रिलायंस कैपिटल के शेयर में पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगा था। और पूरा मामला क्या है उससे पहले देखेंगे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एनसीएलटी ने क्या आदेश दिया है। तो एनसीएलटी ने अगर देखें तो विस्ट्रा आईसीएल इंडिया लिमिटेड की याचिका जो है उसके ऊपर दिया है। तो विस्ट्रा अनिल अंबानी की जो है प्रवर्तित कंपनी है कि ऋणदाताओं में से याचिका में एनसीएलटी के उस आदेश को चुनौती दी गई थी जिसमें दिवालिया कंपनी के लिए और निवाली नीलामी जो प्रक्रिया है उनके ऊपर रोक लगाई थी। मतलब इसका साफ है कि जो टोरंट इन्वेस्टमेंट है उन्होंने जो है 8,640 करोड़ रुपए में सबसे ऊंची बोली लगाई थी, जो इसका पहला जो नीलामी का जो दौर था उसके अंदर। और उसके बाद देखिए तो कंपनी के ऋणदाताओं ने जो है समिति ने दूसरा चुनी दूसरा चुनौती तंत्र चलाने का मतलब कि दूसरी नीलामी प्रक्रिया चलाने का जो है फैसला किया। उसके बाद अगर देखें तो हिंदुजा समूह की कंपनी इंडसइंड इंटरनेशनल होल्डिंग लिमिटेड ने संशोधित बोली जमा कराई। और यहाँ पर देखें तो दूसरे दिन मतलब कि आज भी यहाँ पर बताया जा रहा है कि इसके अंदर अपर सर्किट लगा, ज़्यादातर लोग इसके बारे में जानते होंगे। यहाँ पर देखें तो आगे और बताया जा रहा है कि जो ये दूसरे दिन भी अपर सर्किट लगा इसी बारे में बताया जा रहा है। और ये क्यों लगा तो हमने आगे भी देखा तो जो एनसीएलटी ने इसके अंदर जो देखे दूसरी नीलामी प्रक्रिया दूसरा दौर जो है सेकंड ऑप्शन जो ऑप्शन अभी होगा इसका, इसको जो है मंजूरी दे दी गई है। तो इससे होगा क्या कि जो पहली नीलामी थी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पूरा मामला क्या है। सबसे पहले तो जो एनसीएलटी है उन्होंने अगर देखें तो आ, सबसे पहले तो उन्होंने जो यहाँ पर देखे तो अब इसको हम आसान भाषा में समझते हैं कि पूरा मामला है क्या। तो अगर जो मेन चीज़ें हैं वो अगर मैं आपको बताऊँ, वैसे आप चाहे तो वीडियो को पॉज करके पढ़ भी सकते हैं। जो एनसीएलटी ने यहाँ पर अगर देखें तो सबसे पहले अगर जो इसने जो टोरेंट इन्वेस्टमेंट था, उन्होंने सबसे पहले तो इसके अंदर सबसे ऊंची बोली लगाई थी 8,640 करोड़ की। उसके बाद जो है कंपनी के जो इसके जो ऋणदाता है उनकी जो समिति है उनको जो है वापस से दूसरा इनको जो है नीलामी प्रक्रिया करनी थी। और इससे जो हो ये सकता है कि ये ये रकम है 8,640 करोड़, उससे भी ज़्यादा बोली मिल सकती है, इससे भी ज़्यादा पैसे इसको मिल सकते हैं कुछ किसी दूसरी कंपनी के द्वारा। तो अब ये टोरेंट इन्वेस्टमेंट ने जो है कहा था कि अब नीलामी की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है, हमने पूरी बोली लगा ली है, तो अब दूसरी प्रक्रिया नीलामी की प्रक्रिया नहीं हो सकती। तो उस के अगेंस्ट जो है ये कंपनी के ऋणदाताओं की समिति है, उन उन्होंने जो है याचिका दायर की थी कि नहीं भाई हम इसके अंदर जो है और एक नीलामी लाना चाहते हैं, एक और दौर लाना चाहते हैं जिनको कि आप हमें मंजूरी दें। और तो उस वजह से एनसीएलटी ने जो है कहा है कि ऋणदाताओं की समिति यानी कि सीओसी के पास जो है ऊंची बोली के प्रयास के करने के अधिकार है, आगे और ये मतलब कि ये ले सक आगे और नीलामी दूसरी नीलामी भी ये लोग ला सकते हैं अगर इनको पैसा ज़्यादा मिलता है, ऐसा अगर पॉसिबिलिटी है तो ये लोग कर सकते हैं। तो मतलब कि अब ये टोरेंट इन्वेस्टमेंट की जो याचिका थी उसके अगेंस्ट जो है इन्होंने ये मामला किया था और एनसीएलटी ने जो है इनके कंपनी के जो ऋणदाता हो जो है उनको मंजूरी दी है आगे की नीलामी और दूसरे नीलामी की प्रक्रिया को बनाने की। तो अब इसके अंदर देखें तो जो मैंने बताया आगे इसके अंदर वही चीज़ें हैं कि एनसीएलटी ने यहाँ पर मंजूरी दी है। टोरेंट पावर अगर सॉरी टोरेंट इन्वेस्टमेंट अगर देखें तो उनको उन्होंने ये इतनी जो है बोली लगाई थी। और इसके रिलायंस कैपिटल के ऊपर फिलहाल अभी देखें तो चालीस हज़ार करोड़ रुपए के आसपास का कर्ज है। अब इसके जो चार्ट है उसके ऊपर हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले अगर बात करें तो ये कंपनी के लिए पॉजिटिव ही रहेगा, क्योंकि अगर नीलाम ये से कि आठ हज़ार आठ हज़ार छः सौ चालीस करोड़ के आसपास का अगर बोली लगाई थी, उससे ऊपर की बोली अगर मिलेगी इसके कर्जदाताओं तो कर्जदाताओं को, तो कंपनी के शेयर के प्राइस के ऊपर थोड़ा सा बढ़त इसके अंदर आ सकती है। तो सबसे पहले तो अभी ये इसका डेली चार्ट है, लगातार दो दिन अगर देखें तो इसके अंदर एक्चुअली तीन दिन यहाँ पर अपर सर्किट लगा था और यहाँ पर इसने आठ रुपये के आसपास का एक लो बनाया था। उसके बाद देखें तो तीन दिन एक्चुअली इसके अंदर देखें तो एक अपर सर्किट ही रहा। आप इसको चार्ट को अगर देखें तो वैसे टेक्निकली लेवल के ऊपर देखें तो आप इसके अंदर एक जिगजैग मोमेंट ही चल रहा है। तो हो सकता है कि अब इसका जो 21 दिनों का मूविंग एवरेज जो कि दस रुपये है करीब करीब, यहाँ पर इसको एक अगर देखें तो रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ सकता है आने वाले दिनों के अंदर शॉर्ट टर्म के लिए। और यहाँ पर इसका ये वीकली चार्ट भी है, यहाँ पर भी अगर आप देखें तो वही चीज़ देखेगी आपको जिगजैग फॉर्मेशन में। और इसका जो 21 हफ्तों का जो मूविंग एवरेज है वो तकरीबन दस रुपये और अस्सी पैसे के आसपास है। तो अगर ये दस रुपये को क्रॉस करता है, लेवल्स को ध्यान से नोट करते जाए तो दस रुपये और अस्सी पैसे तक जा सकता है। उसके बाद देखें तो इसका मंथली चार्ट भी हम देख लेते हैं। इसके अंदर देखें तो एक डाउन टर्म यहाँ पर ऑलरेडी चल रहा है।
तो इन द शॉर्ट टर्म अगर इसके अंदर सब लेवल पार होते हैं और ऐसी अच्छी न्यूज़ें आती रहेगी तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये तेरह रुपये के करीब करीब जा सकता है। और जो ये तेज़ी का जो ट्रेंड बना हुआ है, जो इसका ट्रायंगल शेप यहाँ पर अगर देखें तो इसका कैलकुलेशन होगा, करेंगे अगर आप, तो ये तेरह रुपये के करीब करीब जा सकता है, ऐसा लग रहा है। और यहाँ पर जैसे कि तेरह रुपये अगर देखें तो ये एक, ये फिर से इसका डेली चार्ट है, तो आप लेवल्स को जो है ध्यान से सुनिए। यहाँ पर सबसे पहला रजिस्टेंस तो 21 दिनों का मूविंग एवरेज ही है, लेकिन ये 200 दिनों का मूविंग एवरेज है। ये अगर 21 दिनों के मूविंग एवरेज यानी कि 10 रुपये को अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ पार करता है तो ये तेरह रुपये तक भी जा सकता है, ऐसा लग रहा है आने वाले शॉर्ट टर्म में। क्योंकि अगर आप देखें तो यहाँ पर इसने जो 200 दिनों के मूविंग एवरेज को तोड़ा था, उसके बाद देखें तो दो बार इसने प्रयास किया ऊपर जाने का, लेकिन वहाँ पर टिका नहीं और 21 दिनों के मूविंग एवरेज से ऊपर भी ये नहीं टिक रहा है। लेकिन इस बार क्योंकि ये न्यूज़ जो है थोड़ी सी पॉजिटिव है तो हो सकता है कि इसके अंदर तेज़ी देखने को मिले और ये इस लाइन को टच करने की कोशिश करे। तो इसके ऊपर आप अपनी नज़र बना के रख सकते हैं। और जैसे ये दस रुपये को पार करेगा और तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर जो है तेरह रुपये का प्राइस जो है पॉसिबल है आने वाले दिनों के अंदर। और सपोर्ट की अगर बात करें तो सबसे पहला सपोर्ट जो है नौ रुपये है, उसके बाद देखें तो आठ रुपये का सपोर्ट है। तो इसी के आसपास अगर कोई ट्रेड लेते हैं, हालांकि हमारी कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है इसके अंदर बाइंग करने की या सेल करने की, आप ध्यान से सुने जो लोग इसके अंदर होल्डिंग रखते हैं और उसको भी। लेकिन यहाँ पर अगर आप ट्रेड लेते हैं अपनी रिसर्च कर कर तो आप यहाँ पर स्टॉप लॉस ले सकते हैं नौ रुपये और आठ रुपये पर। और जैसे ही दस रुपये को पार करता है तो हमें ऐसा लगता है कि ये तेरह रुपये तक जा सकता है आने वाले दिनों के अंदर। तो आप इसके ऊपर नज़र बना कर रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये अच्छा लगा तो इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और Share market की जेन्युइन इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर है कि आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले हमेशा अपनी पहले रिसर्च करें, उसके बाद अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। यह वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, हमारी तरफ से, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.